नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे India Middle East Europe economic corridor के बारे में। 6000 किलोमीटर लंबा होगा India Middle East Europe economic corridor. इसमें 3500 किलोमीटर समुद्री मार्ग 40 परसेंट कम समय में यूरोप पहुंचेगा भारतीय सामान। दिल्ली में g20 summit ने दुनिया में भारत की भागीदारी के कई दरवाजे खोले हैं। समिट में India Middle East Europe economic corridor बनाने की घोषणा की गई है। भारत, यूएई, सऊदी अरब, America, France, Germany, Italy और यूरोपीय यूनियन सहित कुल आठ देशों को इस प्रोजेक्ट का फायदा होगा। इसके साथ साथ इजराइल और जॉर्डन भी शामिल हैं। मुंबई से शुरू होने वाला यह नया कॉरिडोर चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव यानी बीआरआई का विकल्प होगा। यह कॉरिडोर 6000 किलोमीटर लंबा होगा। इसमें 3500 किलोमीटर समुद्री मार्ग भी शामिल है। कॉरिडोर बनाने के बाद भारत से यूरोप तक का सामान पहुंचने में करीब 40 परसेंट समय की बचत होगी। अभी भारत के किसी भी कार्गो को शिपिंग से जर्मनी पहुंचने में 36 दिन लगते हैं। इस रूट से 14 दिन की बचत होगी। यूरोप तक का सीधा पहुंचना भारत के लिए आयात निर्यात और आसान और सस्ता होगा। आप इसको इस मैप के जरिए आप प्रस्ताव कॉरिडोर के रूट को इस प्रकार समझ सकते हैं। सात वजहों से भारत इस प्रोजेक्ट से जुड़ा। पह, सबसे पहले भारत और अमेरिका इंडो पैसिफिक क्षेत्र में काम कर रहे थे, लेकिन पहली बार दोनों को मिडिल ईस्ट में साझेदारी मिली है। भारत की मध्य एशिया में जमीनी कनेक्टिविटी की सबसे बड़ी बाधा पाकिस्तान का तोड़ मिल गया है। तीसरा, भारत के ईरान के संबंध सुधरे हैं। चौथा, अरब देशों के साथ भागीदारी बढ़ी है। यूएई और सऊदी सरकार भी आयात के साथ अस्थायी कनेक्टिविटी बनाने का प्रयास कर रही है। पांचवा, अमेरिका को उम्मीद है कि इनमें मेगा कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट से अरब प्रायद्वीप में राजनीतिक स्थिरता आएगी और संबंध सामान्य हो सकेंगे। अगला, यूरोपीय यूनियन ने 2021 से 2027 के दौरान बुनियादी ढांचे के खर्च के लिए 300 मिलियन यूरो निर्धारित किए थे। भारत भी इसका भागीदार बना है। अगला, नया कॉरिडोर चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का विकल्प है। कई देशों के चीन के कर्ज जाल में मुक्ति मिलेगी। g20 में अफ्रीकी यूनियन की भागीदारी बनने से चीन और रूस की अफ्रीकी देशों में बढ़ती दादागिरी को रोकने का सहायता मिलेगा। दोस्तों, आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट पर जरूर दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।